इस फ़ोन में आपको सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है, जो कि ऑफर प्राइस 20,999 है, बट कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद 17,999 में इजीली मिल जाएगा amazon पे। हेलो दोस्तों, तो जैसा कि आप लोग जानते हो कि flipkart और amazon का सेल लाइव है और इस सेल में बहुत सारे स्मार्टफोन पे डील चल रहा है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मेरा फाइनल चॉइस क्या है। मैं टेन थाउजेंड से लेके फिफ्टी थाउजेंड के बजट सेगमेंट में स्मार्टफोन के बारे में बात करूंगा, कौन सा स्मार्टफोन में अच्छा खासा डिस्काउंट मिल रहा है। हर एक प्राइस सेगमेंट में दो दो स्मार्टफोन बताऊंगा जो कि बेस्ट डील और वैल्यू फॉर मनी होगा आपके लिए। सबसे पहले टेन थाउजेंड से फिफ्टीन थाउजेंड के बजट में जो बेस्ट डील और वैल्यू फॉर मनी वाले फोन आते हैं, Poco X six new five G. Yes दोस्तों, अगर आप अंडर ट्वेल्व थाउजेंड में गेमिंग स्मार्टफोन परचेज करने का सोच रहे हो तो ये फोन आपके लिए बेस्ट डील रहेगा। अगर बात करें स्पेक्स की तो मीडियाटेक डायमेंसिटी सिक्सटी एटी का प्रोसेसर, उसी के साथ एक सौ आठ प्लस दो मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप आता है। सेल्फी कैमरा सिक्सटीन मेगापिक्सल का है, एमोलेड डिस्प्ले मिलता है विथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट, जो कि इस प्राइस पॉइंट में बेस्ट वैल्यू है। 5000 थाउजेंड एमएएच की बैटरी विथ 33 वाट का fast charging support, eight GB RAM plus one twenty eight GB storage. अगर प्राइस की बात करें तो ऑफर प्राइस 12,999 है, बट डिस्काउंट होने के बाद 11,999 में मिल जाता है। दूसरे फोन की बात करें तो C M A phone one है, जो कि नथिंग की तरफ से आता है। यस दोस्तों, ये फोन यूनिक डिजाइन के साथ आता है जो कि बाकी सब फोन से अलग है और इसका बैक पैनल चेंज भी हो जाता है। इसमें जो डील मिल रही है दोस्तों वो कमाल की मिल रही है। आगे बताता हूँ प्राइस। अगर हम इसकी स्पेक की बात करें तो मीडियाटेक डायमेंसिटी 7300 का चिपसेट मिलता है, 6.67 इंचेस का 120 हर्ट्ज ओलेड डिस्प्ले, 50 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप और 5000 एमएएच की बैटरी मिलने वाली है। अगर ऑफर प्राइस की बात करें तो दोस्तों पहले बता दूं कि ऑफर प्राइस मतलब आप डायरेक्ट बाय कर सकते हो बिना कार्ड लगाए, मतलब अगर आपके पास कार्ड नहीं है तो आप डायरेक्ट बाय कर सकते हो। Six G B RAM plus one twenty eight G B storage. तो इस फोन का ऑफर प्राइस 14,999 है, बट कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद 12,999 में परचेज कर सकते हो, जो कि एक बेस्ट डील रहेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 15,000 से 20,000 के बजट रेंज में जो best value for money smartphone है। सबसे पहले मोटो एज फिफ्टी फ्यूजन। दोस्तों मोटो अपने क्लीन एंड्रॉइड स्टॉक के लिए जाना जाता है, जहां पे आपको एक कर्व डिस्प्ले भी मिल जाता है और ये फोन बेस्ट प्राइस के साथ आता है। अगर स्पेक्स की बात करें तो 6.7 इंचेस का पी ओलेड डिस्प्ले मिलता है, जो कि 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट पे वर्क करता है। स्नैपड्रैगन सेवन एस जेन टू का प्रोसेसर मिलता है, जो काफी स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर है। डुअल कैमरा सेटअप मिलता है, मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का, दूसरा 13 मेगापिक्सल का ultra wide camera, selfie camera 32 megapixel का और 5000 एमएएच की बैटरी मिलती है। उसी के साथ 68 वाट का fast charging support, eight GB RAM plus one twenty eight GB storage. अगर ऑफर प्राइस की बात करें तो 20,999 है, बट कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद 19,999 में मिल जाता है।
या तो अगर आपको एक गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए तो आप iQOO Z nine S five G को कंसीडर कर सकते हो। इस फोन का अनबॉक्सिंग वीडियो भी बनाया हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर सकते हो। स्पेक की बात करें तो 6.77 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, उसी के साथ 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और H D R ten plus का सपोर्ट। में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 7200 का प्रोसेसर मिलता है, जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है। डुअल कैमरा सेटअप मिलता है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, उसी के साथ 2 मेगापिक्सल का depth camera, selfie camera 16 megapixel का आता है। 5500 mAh की बैटरी मिलती है, उसी के साथ 44 वाट का चार्जर जो कि एक फास्ट चार्जर है और 7.5 वाट का रिवर्स वायरलेस चार्जर भी मिलता है। Eight G B RAM plus one twenty eight G B storage. इस फोन में आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिलने वाला है, जो कि ऑफर प्राइस 20,999 है, बट कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद 17,999 में इजीली मिल जाएगा amazon पे। अगर आपका बजट 20,000 से 25,000 में है तो इस बजट में आपको काफी अच्छे अच्छे फोन मिल जाते हैं। सबसे पहला फोन की बात करें तो Vivo T3 Pro 5G। दोस्तों इस फोन का ऑफर प्राइस 24,999 है, बट कार्ड डिस्काउंट होने के बाद 21,999 में आराम से मिल जाता है। स्पेक्स की बात करें तो स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 का प्रोसेसर मिलता है, उसी के साथ 6.77 इंचेस का full H D plus AMOLED display, 50 plus 8 megapixel का कैमरा सेटअप और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आता है। 5500 mAh की बैटरी मिलती है और eight G B RAM plus one twenty eight G B storage. अगर आपको वीवो नहीं चाहिए तो आप मोटो एज फिफ्टी को भी कंसीडर कर सकते हो, जो कि इसमें eight G B RAM plus two fifty six G B storage मिलता है। यहाँ पे हमें स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन का प्रोसेसर मिलता है। फिर 50 plus thirteen plus ten megapixel का camera setup, selfie camera thirty two megapixel का मिलता है। 6.67 इंचेस का पी ओलेड डिस्प्ले, उसी के साथ 5000 mAh की बैटरी मिल जाती है। Eight G B RAM plus two fifty six G B storage. Offer price इसका twenty six thousand triple nine है और कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद twenty four thousand triple nine में मिल जाता है। उसके बाद 25,000 से 30,000 के बजट में फ्लैगशिप वैल्यू फॉर मनी वाला फोन मिलते हैं। सबसे पहले वीवो का ही टी थ्री अल्ट्रा। दोस्तों वीवो का जो टी सीरीज है वो काफी ट्रेंडिंग पे है, क्योंकि इसमें जो स्पेक्स मिलते हैं वो काफी अच्छे होते हैं। यहाँ पे हमें डायमेंसिटी 9200 प्लस का प्रोसेसर मिलता है। फिर हमें 50 प्लस 8 मेगापिक्सल का कैमरा सेटअप मिलता है, सेल्फी कैमरा 50 मेगापिक्सल का, 6.78 इंचेस का कर्व डिस्प्ले और 5500 mAh की बैटरी मिलती है। Eight G B RAM plus one twenty eight G B storage. अगर ऑफर प्राइस की बात करें तो थर्टी वन ट्रिपल नाइन है, बट कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद ट्वेंटी एट ट्रिपल नाइन में मिल जाता है। यस दोस्तों, और एक फोन मिलता है जो अंडर थर्टी थाउजेंड में, जो कि Samsung Galaxy S twenty three F E. दोस्तों इस फोन के बारे में तो बात ही नहीं करनी, क्योंकि सैमसंग का एस सीरीज काफी अच्छा और फ्लेक्सिबल होता है। Eight G B RAM plus one twenty eight G B storage. अगर हम इसकी ऑफर प्राइस की बात करें तो twenty nine thousand nine hundred ninety nine है, बट कार्ड डिस्काउंट होने के बाद twenty seven thousand nine hundred ninety nine हो जाता है। उसके बाद फ्लैगशिप सीरीज की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी थाउजेंड से फोर्टी थाउजेंड के रेंज में पिक्सल एट आप कंसिडर कर सकते हो। Eight G B RAM plus one twenty eight G B storage, जहाँ पे इसका offer price thirty eight thousand triple nine है और effective price thirty three thousand triple nine है। उसके बाद iphone थर्टीन या फिर सैमसंग गैलेक्सी एस ट्वेंटी थ्री।
iPhone 13 का ऑफर प्राइस forty thousand triple nine है और net effective price thirty nine thousand seven hundred forty nine है और एस ट्वेंटी थ्री का offer price forty two thousand triple nine है और कार्ड डिस्काउंट होने के बाद थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन है। उसके बाद अल्ट्रा प्रीमियम फ्लैगशिप फोन की बात करें जो कि फोर्टी थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड के प्राइस पॉइंट में इस सेल में मिलते हैं। सबसे पहले वीवो वी फोर्टी प्रो और दूसरा Moto Razr forty ultra. Vivo V forty pro का ऑफर प्राइस forty nine triple nine है और net effective price forty four triple nine है और मोटो रेजर फोर्टी अल्ट्रा का sixty four thousand nine hundred ninety nine है, बट कार्ड डिस्काउंट होने के बाद forty nine thousand nine hundred ninety eight हो जाता है। या फिर आप थोड़ा बजट आगे बढ़ाओगे तो आप आईफोन 15 को भी कंसीडर कर सकते हो, जो कि ऑफर प्राइस इसका fifty five thousand two hundred forty nine है। I hope दोस्तों वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।